हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लैंड साउथ अफ्रीका के बीच में जो थर्ड ओडीआई मुकाबला खेला जाएगा, ये मैच होगा हेडिंगली लीड्स में, जो कि बैटिंग के लिए स्लाइटली हेल्पफुल होता है। और स्पिन पेस का यहाँ पे अगर आप रेशो देखें तो रेशो में पेस जो है वो ज़्यादा आगे है। आगे मैं आपको वो चीज़ बताऊंगा, बट सबसे पहले हम देख लेते हैं कि एवरेज स्कोरिंग यहाँ पे जो होती है वो 260 250 के आसपास होती है। मोस्ट ऑफ द मैच जो आखिरी यहाँ पे खेले गए वहाँ पे 260 250 के आसपास बहुत ज़्यादा बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें फैंटेसी टिप्स की इस टूर पे, तो साउथ अफ्रीका आपको पता ही है, दो वार्म अप मैच भी खेली, दो ओडीआई मैच भी खेली, तो टोटल चार मैच के आसपास साउथ अफ्रीका के कुछ प्लेयर्स खेल चुके। वहीं दो ओडीआई मैचेस जो है वो इंग्लैंड के मेन प्लेयर्स खेले हुए। तो यहाँ पे एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स की बात करें तो दसिन आपको चार मैच में 59 फैंटेसी पॉइंट पर मैच दे रहे हैं, उतना ही मरक्रम परफॉर्म कर रहे हैं। लिविंगस्टन का 72 फैंटेसी पॉइंट पर मैच है दो मैच का, जेसन रॉय का 44, सैम कुरन 74, प्रोटोरियस 64 और मोइन अली 48। इसके बाद अगर हम बात करें बॉलर्स में तो एनगिडी का 26 है, नॉर्जे का 63, राशिद का 58 है और शमी का 50 है। विकेट कीपर्स में बैरिस्टो का 65 है और क्लासिन का 80 है। टोटल मैचेस की बात करें जो इस वेन्यू पे खेले गए, तो इस वेन्यू पे टोटल 43 मैचेस खेले गए। आउट ऑफ दो 17 बैटिंग फर्स्ट जीती है, 26 बैटिंग सेकंड जीती है। एवरेज स्कोर यहाँ पे 233 के आसपास का है। हाईएस्ट स्कोर इंग्लैंड का है और लोएस्ट स्कोर भी इंग्लैंड का है, 351 यहाँ पे हाईएस्ट टोटल दर्ज है। अगर हम बात करें उन रेंजेस की जहां पे सबसे ज़्यादा रन्स बने, तो 200 से कम यहाँ पे 14 बार बना है, 200 से दो सौ उनचास ग्यारह बार बना है, 250 से 299 12 बार बना है और 300 के ऊपर जो है वो सिर्फ 6 बार बना है। Last matches at this venue की बात करें तो 2019 के आसपास मैचेस यहाँ पे हुए थे आखिरी, जिसमें आप देख सकते हैं एक श्रीलंका इंडिया का मैच है जिसमें श्रीलंका 264 बनाती है, इंडिया उसको चेस कर लेती है 265 बना के। उस मैच में टोटल स्पिन को दो विकेटें मिली थी और पेस को आठ विकेटें मिली थी। इसके पहले भी एक मैच हुआ जिसमें वेस्ट इंडीज़ ने 311 बनाया, अफगानिस्तान उसको चेस नहीं कर पाई। यहाँ पे देखिए स्पिन को तीन विकेटें और पेस को 11 विकेटें मिली, जबकि आपको पता है अफगानिस्तान में बहुत सारे स्पिनर्स भी खेलते, बट सिर्फ तीन विकेट जो है वो यहाँ पे टोटल स्पिनर्स ले पाए पूरे मैच पे। तो यहाँ पे पेस को ज़्यादा फायदा रहता है, मूवमेंट भी मिलता है और ये वेन्यू जो है ये मोस्टली भी देखें देखे जाए, यानी जो ये जो वेन्यूज़ हैं यहाँ के, सो ये पेस फ्रेंडली होते ही हैं। अब कौन ज़्यादा पेस फ्रेंडली है, कौन कम पेस फ्रेंडली है, वो आपको इससे पता चल जाएगा, ठीक है। हालांकि मैं टॉस के आसपास तो आपको बता ही दूंगा क्योंकि 2019 का मुकाबला है, इस पर हम ट्रस्ट नहीं कर सकते, ठीक है। लगभग तीन साल पुराना मैच है। अब तीन साल पुराने मैच के स्टेट आप देख तो लो, बट ऑन स्पॉट आपको जो कंडीशन है वो देखना ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। तो वो मैं आपको टॉस के टाइम पर बता दूंगा जो भी कुछ कंडीशंस बनेंगी, ठीक है। स्पिन पेस का यहाँ पर आप देख ही रहे हैं, पेस का डोमिनेंस बहुत ज़्यादा है। नीचे चलते हैं और बात करते हैं यहाँ पे आईसीसी ओडीआई रैंकिंग की, तो आईसीसी ओडीआई रैंकिंग में इंग्लैंड नंबर सेकंड पे है और साउथ अफ्रीका नंबर फिफ्थ पे है। तो यहाँ भी आप देखिए तो इंग्लैंड ज़्यादा बेहतर टीम है इस फॉर्मेट की और साउथ अफ्रीका उतनी अच्छी टीम इस फॉर्मेट की नहीं मानी जाती है। हेड टू हेड में पैंसठ मैच आपस में खेले गए, इकतीस साउथ अफ्रीका जीती तो उनतीस इंग्लैंड जीती है। यहाँ पे लगभग टक्कर का मैच दिख रहा है, बट जब आप देखेंगे आखिरी पांच मुकाबले तब आपको पता चलेगा दोनों टीमों का परफॉर्मेंस लगभग बराबर का है, ठीक है। यहाँ पे लास्ट मैच जो है वो इंग्लैंड जो है ये जीती एक सौ अठारह रन से, इसके पहले साउथ अफ्रीका जीती थी एक मैच को बासठ रन से, इसके पहले इंग्लैंड दो विकेट से मैच को जीता, इसके पहले नो रिजल्ट एक मैच रहा, एक साउथ अफ्रीका ने सात विकेट से मैच जीता। तो ये कुछ आखिरी मैचेस के परफॉर्मेंस है इन दोनों टीमों के बीच में जो लेटेस्ट खेले गए, जिसमें से दो मैच इसी सीजन में फर्स्ट ओडीआई सेकंड ओडीआई हुए। इसके बाद नीचे चलते हैं और बात करते हैं रिसेंट परफॉर्मेंस की। तो इंग्लैंड की टीम साउथ अफ्रीका से पहले इंडिया से सीरीज़ खेल के आई थी ओडीआई में, जिसमें इन्होंने तीन में से एक मैच को जीता लास्ट के। और साउथ अफ्रीका जो है इंग्लैंड से पहले बांग्लादेश से खेल के आई थी, जिसमें इन्होंने आखिरी तीन मैच में एक मैच जीता हुआ है। साउथ अफ्रीका बांग्लादेश से भी आखिरी तीन मैच में से सिर्फ एक मैच जीती हुई है, ये समझ लीजिए। इसके बाद प्लेयर बैटल को देख लेते हैं, कौन सा प्लेयर किसके अगेंस्ट स्ट्रगल करता है। तो क्विंटन डिकॉक का एक बार मोइन अली ने विकेट निकाला, दो बार राशिद खान ने, एक बार टोपली, एक बार विली, एक बार सैम कुरन। तो इसको ध्यान से देख लीजिए किस बॉलर ने कितनी बॉलें कराई, कितने टोटल उसने रन्स पिटवाए और कितनी उसने विकेटें निकाली वो बॉल्स करा के, ठीक है। जैसे 92 बॉल्स में मोइन अली ने एक ही बार विकेट क्विंटन डिकॉक का निकाला है और 113 रन पिटवाए। तो इस टाइप से आप समझ जाएंगे, ठीक है। जानेमन मलान का देख लो, इनका एक बार मोइन अली ने विकेट निकाला है, एक बार रीस टॉपली ने। टॉपली ने तो छः बॉलें कराई, एक भी रन नहीं दिया और विकेट ले लिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। राशि वंददासिन जो कि टीम के सबसे बढ़िया ओडीआई प्लेयर माने जाते हैं, मोइन अली इन इनका एक बार विकेट ले चुके हैं, एक बार टॉपली देखिए जीरो पे इनका विकेट ले गए, एक बार लिविंगस्टन भी इनका विकेट ले गए। टॉपली जो है काफ़ी खतरा बने हुए हैं मलान के सामने भी और दसन के सामने भी। डेविड मिलर का देख लीजिए, मिलर का कुर्रन ने एक बार विकेट निकाला है, इन्होंने मोइन अली को ठीक ठाक खेला हुआ विकेट नहीं दिया। फिर एडन मरकम आते हैं, मरकम एक बार लिविंगस्टन को अपना विकेट दे चुके हैं और बाकी यहाँ पे देख सकते हैं स्टैट्स। इंग्लैंड बैटर्स की बात कर लेते हैं साउथ अफ्रीकन बॉलर्स के खिलाफ, तो यहाँ पे बैरिस्टो का एक बार विकेट मरकम ने निकाला हुआ है, एक बार फिलिक बायो, एक बार महाराज ने निकाला हुआ है, एक बार प्रोटोरियस ने निकाला हुआ है। जेसन रॉय, जेसन रॉय का एक बार केशव महाराज विकेट ले जा चुके हैं, एक बार फिलिक बायो ले जा चुके हैं और एक बार नॉर्जे ले जा चुके हैं। इसके बाद जो रूट की बारी आती है, रूट का एक बार फिलिक बायो विकेट ले जा चुके हैं, एक बार शमशी और एक बार प्रोटोरियस ले जा चुके हैं। यहाँ पे इन्होंने केशव महाराज और एनगिडी को काफ़ी अच्छा खेला हुआ है, जिसमें आप देख सकते हैं थर्टी थर्टी बॉल्स के आसपास फेस करी हैं और विकेट नहीं दिया है। इसके बाद जॉस बटलर आते हैं, बटलर का दो बार विकेट शमशी ने निकाला हुआ है और एक बार एनगिडी ले जा चुके हैं, ठीक है। लियाम लिविंगस्टन का भी देख लीजिए, नॉर्जिन का एक बार विकेट ले जा चुके हैं, एक बार एनगिडी ले जा चुके हैं। अब बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की। इंग्लैंड की प्लेइंग इलेवन क्या होगी इस मैच में, मेरे हिसाब से सेम होनी चाहिए। ब्रेंडन कार्से का आपको अपडेट मिल ही गया होगा, ब्रेंडन कार्से रूल्ड आउट हो चुके हैं इंजरी की वजह से, तो वो किसी भी हालत में अब नहीं खेलेंगे आगे, इस मैच को तो नहीं खेलेंगे क्योंकि इंजरी की वजह से रूल्ड आउट ही हो चुके।
जेसन रॉय ओपन करेंगे जॉनी बेयरस्टो के साथ। जेसन रॉय का 41 का एवरेज है और जॉनी बेयरस्टो का 47 का है। हालांकि बहुत कंटिन्यूस परफॉर्मेंस जेसन रॉय नहीं दे रहे, बट ओडीआई के अच्छे प्लेयर माने जाते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी आप यहाँ से देख सकते हैं, यानी साउथ अफ्रीका के खिलाफ जो पर्टिकुलर मैचेस खेले हैं उसमें क्या कुछ स्कोर करा है वो ओ डबल पी यानी अपोजिशन रिकॉर्ड में मिल जाएगा, और ऑल रिकॉर्ड में आपको इनका रीसेंट परफॉर्मेंस मिल जाएगा ओडीआईज में, ठीक है। रिसेंट ओल्ड है, सबसे आगे जो आपको रिकॉर्ड मिलेगा वो सबसे लेटेस्ट है, यानी लास्ट मैच में जो है जेसन रॉय ने 14 लगाया था, उसके पहले 43। ऐसे ही बेयरस्टो का लास्ट मैच में 28 रन बनाए, उसके पहले 63 बनाए, उसके पहले शून्य अड़तीस, ऐसे आप पीछे जाते जाएंगे, इस टाइप से मैं लिखा हुआ है। और जो सबसे रिसेंट रिकॉर्ड है वो सबसे आगे है इस टाइप से, ठीक है। और ओ डबल पी रिकॉर्ड यानी अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड वो भी यहाँ पे मेंशनड है। फिल सॉल्ट नंबर तीन पे आएंगे, नंबर चार पे जो रूट आएंगे। इसमें देखिए आपको बेयरस्टो को लेना चाहिए मेरे हिसाब से, अच्छे फॉर्म में है, टी ट्वेंटी भी खेल रहे थे तो अच्छे फॉर्म में दिख रहे थे और ओडीआई में भी ठीक ठाक फॉर्म में दिख रहे हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। फिल सॉल्ट के पास देखिए ज़्यादा एक्सपीरियंस इस फॉर्मेट का है नहीं, तो इनको मैं उतना सपोर्ट नहीं करता, आप चाहें तो ले सकते हैं, बट नंबर तीन पे भी मैं इनको लेना पसंद नहीं करूँगा। नंबर चार पे मैं जो रूट को फिर लूँगा टीम में, भले ही परफॉर्मेंस बहुत खराब चल रही है, बट बीच बीच में देखिए बड़ी इनिंग्स खेल जाते हैं, जैसे एट्टी सिक्स रन की एक इनिंग खेली थी इन्होंने, फिर लास्ट मैच में जल्दी आउट हो गए। ये ओडीआई के बहुत अच्छे प्लेयर माने जाते हैं, अगर आप इनका एवरेज भी देखें तो फिफ्टी प्लस है, सो इन पर आप ट्रस्ट कर सकते हैं। भले ही इनका फॉर्म थोड़ा सा अच्छा नहीं चल रहा है, बट फिर भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, किसी भी दिन ये हंड्रेड या फिफ्टी लगा सकता है। फिर आते हैं मोइन अली, पच्चीस का एवरेज है, इवन कप्तानी वाइस कप्तानी के अच्छी ऑप्शन हो सकते हैं। लास्ट मैच में दो विकेटें निकाली और छः रन बनाए थे, इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमेशा विकेटें तो निकाल ही लेते हैं एक आध दो, प्लस रन्स भी बनाते हैं। फिर आते हैं Jos Buttler, wicket keeper batter. Wicket keeping से देखिए पिछले मैच में कितने पॉइंट दिए थे, एक कैच पकड़ा, आठ फैंटेसी पॉइंट हो गए, उसके बाद एक रन आउट किया, दस फैंटेसी पॉइंट हो गए, एक इन्होंने आई थिंक स्टंपिंग करी थी तो बारह फैंटेसी पॉइंट हो गए। तो इस बंदे ने तीस फैंटेसी पॉइंट तो आपको विकेट कीपरिंग से ही अकेले दे दिए। तो विकेट कीपर को लेने का ये फ़ायदा हो जाता है, कभी-कभी रन्स ना बनाकर वो विकेट कीपरिंग से इतने सारे पॉइंट देता है। प्लस इसने उन्नीस रन भी बनाए थे, तो ये उन्नीस रन भी अगर आप इसमें जोड़ दें, कुछ चौके छक्के लगाए तो वो भी जोड़ दें, तो खेलने के भी चार फैंटेसी पॉइंट, तो चौवन पचपन तो इसके फैंटेसी पॉइंट वैसे ही हो गए। तो ख़राब भी खेला बट विकेट कीपर था, विकेट कीपरिंग से ज़्यादा पॉइंट दिए तो आपको एक अच्छे खासे फैंटेसी पॉइंट दे दिए, इंपॉर्टेंट है। फिर लियाम लिविंगस्टन है, पिछले मैच में बॉलिंग नहीं कर पाए बट बिल्कुल ये बॉलिंग करते, अगर मैच थोड़ा लंबा होता तो दो तीन ओवर ये जरूर डालते, तो दो तीन ओवर आप इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हो। बैटिंग अच्छी कर लेते हैं बट बहुत कंटिन्यूस फॉर्म में नहीं दिखते इस फॉर्मेट में खास करके। फिर आते हैं सैम कुरन, पिछले मैच में दो ओवर डाले, एक विकेट भी निकाली और पैंतीस रन भी बनाए थे। तो जब जब टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो जाता है ये रन कुछ ना कुछ बनाते हैं, ग्रैंड लीग में एक अच्छे पिक हो सकते हैं। फिर आते हैं डेविड विली, इनका इनकी भी स्ट्रेंथ जो है वो बैटिंग है और मोस्ट ऑफ द मैच में जब टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है ये भी कुछ बीस पच्चीस चालीस रन बना देते हैं। प्लस बॉलिंग स्किल्स देखेंगे तो वो उतनी अच्छी अभी इनकी है नहीं। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी थोड़ा सा खराब है, सैम कुरन का भी कोई बहुत अच्छा रिकॉर्ड अपोजिशन टीम के खिलाफ नहीं है।
फिर हम बात करते हैं रीस टॉपली की, जो मैन इन फॉर्म है और इनका फॉर्म बहुत ही अच्छा चल रहा है। पिछले मैच में दो विकेटें निकाली, प्लेयर्स को जीरो जीरो पे आउट करें, तीन विकेट छः विकेट, तो फॉर्म बहुत शानदार है। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड देखें तो आखिरी चार मैच में तीन बार सफलता मिली है, कम से कम दो विकेटें निकाली, इंपॉर्टेंट पिक है और डेथ ओवर में यही गेंदबाजी भी करता है। फिर आते हैं आदिल रशीद, पिछले मैच में फॉर्म वापस आया, तीन विकेटें निकाली, शुरुआती मैच अच्छा नहीं गया था बट लास्ट मैच में छः ओवर के आसपास कराए थे, आई थिंक एक मिडियन कराया था ओवर, उसमें से तीन विकेटें भी निकाली, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब लाइन लेंथ इन्होंने पकड़ ली है और अब ये डेंजरस होने वाले हैं, खास करके सेकंड बॉलिंग के केस में। बेंच में मैटी पॉट्स हैं जो इंजर्ड है, नहीं खेलेंगे। ब्रेंडन कार से तो रूल्ड आउट ही हो चुके हैं, ये भी नहीं खेलेंगे। नीचे क्रैग ओवरटन है, ये खेल सकते हैं, परफॉर्मेंस देख ही सकते हो, कोई बहुत अच्छा नहीं है, बैटिंग स्किल्स हाँ बहुत अच्छी हैं, तो अगर जैसे डेविड बिली करते हैं कि रन्स बना देते हैं जब ज़रूरत होती है, तो वैसे क्रैग ओवरटन भी बना सकते हैं। साउथ अफ्रीका की प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं एक बार। प्लेइंग इलेवन में जानमन मलान ओपन करेंगे डिकॉक के साथ। डिकॉक देखिए ये भी विकेट कीपर बैटर है, विकेट कीपर का फायदा वही होता है, कैचेस स्टंपिंग से ही आपको बहुत ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट दे जाते हैं। और क्विंटन डिकॉक तो वैसे भी इस फॉर्मेट की बहुत अच्छे प्लेयर माने जाते हैं, इतने वन एक सौ इकतीस मैच खेल चुके, फोर्टी सिक्स की एवरेज भी बनाई हुई है और अपोजिशन टीम के खिलाफ एक हंड्रेड एक फिफ्टी भी लगाया हुआ है, तो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है। इवन कप्तानी के अच्छे ऑप्शन है। मलान पे मैं उतना ट्रस्ट नहीं करता क्योंकि ज़्यादा इनके पास एक्सपीरियंस इस फॉर्मेट का है नहीं। अब देखिए लास्ट मैच में जीरो पे आउट होगा, उसके पहले फिफ्टी सेवन लगाया था, तो ऐसे कंसिस्टेंसी जो है वो इनमें उतनी है नहीं। अच्छे प्लेयर हैं बट वही है कि विकेट भी कभी कभी बहुत जल्दी दे देते हैं। क्विंटन डिकॉक इंपॉर्टेंट है, कप्तानी वाइस कप्तानी के ऑप्शन भी हैं। फिर राशि वंदर दस हैं, सेवेंटी वन की एवरेज से खेलते, भले पिछले मैच में जीरो पे आउट हो गए, बट इस प्लेयर का एवरेज देखो छत्तीस मैच में भी अगर आप देखें तो सेवेंटी वन कोई बहुत बहुत बुरा एवरेज नहीं है, बहुत अच्छा एवरेज है मेरे हिसाब से। तो ये ओडीआई का जब भी मैच खेलो इसको तो टीम में ले लेना, किसी भी दिन हंड्रेड फिफ्टी लगा सकता है और ये इसने फर्स्ट ओडीआई में करके दिखाया भी था, इसके पहले भी कुछ ओडीआई खेले थे तो उसमें भी अच्छा परफॉर्मेंस था, ले लीजिएगा। फिर एडन मरकम आते हैं, सामने वाली टीम के लेफ्ट हैंडर के खिलाफ दो तीन ओवर बॉलिंग कर देंगे और इसके अलावा बैटिंग तो ठीक ठाक करती हैं। पिछले मैच में जरूर जीरो पे आउट हो गए, फर्स्ट ओडीआई में सेवेंटी सेवन लगाया था, इंपॉर्टेंट पिक हैं, प्रैक्टिस मैच भी काफ़ी खेले हैं। फिर हेनरिच क्लासेन आते हैं, विकेट कीपर बैटर हैं, इनका पिछले एक साल में फॉर्म काफ़ी ज़्यादा सुधरा है। जो लोग ग्रैंड लीग में कुछ ट्राई करना चाहें वो इनको कर सकते हैं, स्मॉल लीग में मैं सजेस्ट नहीं करता बट ग्रैंड लीग में हमेशा। और इवन डेविड मिलर भी मैं ग्रैंड लीग में ही सजेस्ट करता हूँ क्योंकि बैटिंग ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा डाउन है, जब शुरुआत में जल्दी विकेट गिर जा गिर जाती है तब मिलर का चांस बनता है रन बनाने का। हालांकि पिछले मैच में तो वो भी वो नहीं कर पाए, बट फॉर्म अच्छा है मिलर का, इसलिए ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लो। फिर आते हैं डुवेन प्रिटोरियस, पिछले मैच में एंट्री मारी, चार विकेट लेके गए। डेथ ओवर्स में टीम इनका यूज करती है और मोस्टली आपने देखा भी है अब डेथ ओवर में काफी यूज प्रिटोरियस का होने लगा है। साथ ही साथ ये रन्स भी बना के देते हैं आपको, अगर बैटिंग आएगी तो पंद्रह बीस पच्चीस रन भी बनाएंगे, प्लस लगभग कंफर्म दस ओवर या आठ ओवर तो बॉलिंग करेंगे ही करेंगे ओडीआईज में, तो डेथ ओवर्स में भी यूज है। तो मेरे हिसाब से वाइस कप्तानी कप्तानी का ये भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। फिर केशव महाराज आते हैं, टीम के कप्तान है, लगभग कंसिस्टेंसी देखे तो एक आध विकेट हर मैच ले जाते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी चार मैच में भी देखिए हर बार एक विकेट तो निकाली है। फिर आते हैं लुगी एन के, थोड़े से जो हैं ये कॉस्टली साबित होते हैं, बट विकेट टेकिंग प्लेयर हैं। बट रिसेंट टाइम में कुछ मैचेस में विकेटलेस भी गए। ये देख सकते हैं रिसेंट परफॉर्मेंस में आखिरी छः मैच में अगर आप देखें, छः सात मैच में तो तीन बार विकेटलेस भी गए। अपोजिशन टीम के खिलाफ कई बार तीन तीन विकेटें भी निकाली हैं, कई बार विकेटलेस भी गए। फिर आते तबरेज़ शामशी, पिछले मैच में इनको भी मदद मिली, दो विकेट लेके गए, इंपॉर्टेंट पिक होंगे, बट बहुत टाइम से इनका फॉर्म जो है मैंने वो उस लेवल का देखा नहीं है, तो उतना इन पर ट्रस्ट नहीं कर पा रहा हूँ। सेकंड बॉलिंग में ट्राई कर सकते हैं, बट फर्स्ट बॉलिंग में उतने इंपॉर्टेंट नहीं होंगे। एनरिच नॉर्जे बहुत अच्छे फॉर्म में, इस प्लेयर को तो कवर अप कर ही लीजिएगा, मेन डेथ बॉलर भी है टीम का। पिछले मैच में दो विकेट, इसके पहले चार विकेटें भी निकाली थी और अपोजिशन टीम के खिलाफ अच्छा रिकॉर्ड भी अब इसका हो गया है। बेंच में लिजार्ड विलियम्स है, खया जोंडो है, रीजा हेंड्रिक्स, मार्को जेंसन है, काइल वेरेने है। डेथ ओवर्स की बात करें, इंग्लैंड के मेन डेथ बॉलर तो देखिए रीस टॉपली हैं, इनको जो सपोर्ट करेंगे वो डेविड विली और सैम कुरन कर सकते हैं। अगर हम बात करें साउथ अफ्रीका की तो इनके मेन डेथ बॉलर नॉर्जे हैं, इनको सपोर्ट एनगिडी और प्रोटोरियस कर रहे हैं और मोस्ट ऑफ द मैचेस में देखा गया है प्रोटोरियस को काफ़ी ज़्यादा डेथ बॉलिंग मिलने लगी है, तो नॉर्जे के साथ मोस्ट प्रोबेबली प्रोटोरियस डेथ में गेंदबाजी कर सकते हैं, बट एनगिडी के भी कुछ ओवर्स रहेंगे। अब जल्दी से बात करते हैं फैंटेसी टीम की, फिर वीडियो को एंड करते हैं। सो गाइज ये मेरी फैंटेसी टीम रहेगी Fan2Play एप्लीकेशन पे। सबसे पहले मैं मैच को ओपन कर लेता हूँ, इंग्लैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका का जो मैच है Fan2Play पे, इसको ओपन किया और मेरी जल्दी से आप टीम देख लो, माई टीम्स में मैंने क्लिक कर दिया है और ये टीम ओपन हो रही है। सो ये मेरी टीम है, captaincy Quinton de Kock, vice captaincy Dwaine Pretorius. De Kock क्योंकि विकेट कीपर भी हैं और अच्छे बैटर भी हैं इसलिए इनको कैप्टन कर रहा हूँ। वाइस कैप्टन मैंने प्रेटोरियस करा क्योंकि आठ से दस ओवर बॉलिंग करते हैं, डेथ के आसपास भी इनसे टीम बॉलिंग करवाने लगी है और बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं। इवन टी ट्वेंटीज़ में तो हम इन्हें कैप्टन भी बनाने लगे थे क्योंकि डेथ ओवर्स चार ओवर पूरे कर रहे थे टी ट्वेंटीज़ में और बैटिंग भी तीन पे आके अच्छी कर रहे थे, तो ये आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी का अच्छा ऑप्शन है। फिर मैंने बैरिस्टो बटलर को भी कवर अप किया, बटलर को विकेट कीपिंग स्किल्स की वजह से लेना पड़ा। फिर मैंने मरक्रम, रासे दसेन, जो रूट को कवर अप किया है, आप चाहे तो जेसन रॉय के साथ भी जा सकते हैं। मोइन अली प्रोटोरियस मेरी टीम में है, आपके पास लियाम लिविंगस्टन भी एक ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं। फिर मैंने आदिल रशीद, रीस टॉपली और एनरिच नॉर्जे को लिया है। यहाँ पे अगर आपको कुछ ट्राई करना हो तो तबरेज़ शम्सी को सेकंड बॉलिंग में ट्राई आप कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं, बट फिर भी मैंने कोशिश करा है जो क्रीम प्लेयर हैं जो सबसे ऊपर रहते हैं हर फील्ड में उनको मैं पहले पिक करूँ और जो मोस्ट कंसिस्टेंटली रन बनाते हैं उनके साथ मैं थोड़ा सा गया हूँ। तो गाइज ये मेरी टीम रहने वाली है Fan2Play एप्लीकेशन पे। Refer Code FX लगा के साइनअप कर लो, Free Entry मिलेगी, गिव अवेज मिलेंगे और अभी तीन से चार Free Entry आपको मिल जाएंगी अगर आप अभी साइनअप करेंगे Refer Code FX लगा के। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है Fan2Play एप्लीकेशन का। जिन लोगों ने टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन नहीं करा, टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लो क्योंकि टेलीग्राम पे ही आपको फाइनल टीम के अपडेट मिलेंगे। मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।